सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे लोग, ये आसमान का इशारा है, कल का सूरज तुम्हारा है। नमस्कार, VNM TV की राशि चक्र और दिशा में आप सभी का स्वागत है। मैं सुहाली जैन। सुबह के आठ बज चुके हैं और आज का दिन है रविवार का दिन। वैसे तो हर दिन किसी का अच्छा होता है तो किसी का बुरा होता है। कभी मन अच्छा होता है, कभी मूड अच्छा होता है तो कभी मूड बहुत खराब होता है, कभी मन भारी होता है। तो क्या आपको पता है आ, हमारा जो भी आ, मन मूड होता है कहीं ना कहीं उसका कनेक्शन हमारी ग्रहों की स्थिति से जुड़ा होता है। आपका दिन कैसा रहेगा ये तय कहीं ना कहीं ग्रहों की स्थितियों से होता है। तो आज हम इसी ग्रहों के बारे में, राशि के बारे में बात करेंगे और जानेंगे astro गुरु और वास्तुशास्त्री मुकेश ओमकार गुप्ता जी से कि आपका पूरे सप्ताह का जो राशि है, फल है वो क्या रहेगा। तो मुकेश ओमकार गुप्ता जी, आप सब, आपका स्वागत है।
ओम नमः शिवाय। आप सभी का स्वागत है। जैसा कि स्वामी ने बोला कि ग्रह का जो भी होता है, ग्रह गोचर की वजह से ही सभी का राशिफल में सभी की ज़िंदगी के अंदर उतार चढ़ाव आते हैं और उसके हिसाब से ही आपको मैं आने वाले सप्ताह का जो राशिफल है वो बताने वाला था हूँ। सबसे पहले मैं बताता हूँ मेष राशि का। मेष राशि के आपके परिणाम अच्छे मिलेंगे, लेकिन आपके शनि ग्यारहवें भाव होने के कारण इस वक्त आपको लक्ष्य प्राप्ति के अंदर थोड़ा सा मुश्किल पड़ेगा। इसलिए आप इस हफ्ते में ओम गम गणपतये नमः का 21 वक्त रोज जप करें तो आपको उसके अंदर काफ़ी फायदा मिलेगा। वृषभ राशि, वृषभ राशि के अंदर राहु ग्यारहवें भाव होने के कारण इस वर्ष जातक के जॉइंट्स में पेन रहेगा, बॉडी में थोड़ी तकलीफ रहेगी, लेकिन उससे सबसे बचने के लिए आप बृहस्पति के दिन बृहस्पति भगवान को प्रसन्न करने के लिए पीले कलर की वस्तु का दान करें और ब्रह्म बृहस्पताय नमः का जप करें, तो ये आपके लिए जो बॉडी के अंदर से जो आदि व्याधि उपाधि है उसके उससे आपको फायदा मिलेगा। मिथुन राशि, मांस मदिरा का सेवन ना करें। अगर आप करते हैं तो मांस मदिरा का सेवन बिल्कुल ना करें। इस हफ्ते स्वास्थ्य आपके अनुकूल रहेगा, थोड़ा हेल्थ के अंदर अप एंड डाउन रहेंगे। पैसे का लेन देन ना करें, पैसे का लेन देन करने पर आपको नुकसान हो सकता है पूरे हफ्ते पैसे का लेन देन किसी को, यानी कि किसी को पैसा देना है तो पैसा ना दें किसी को।
पूरे हफ्ते।
और पर इस समय धन प्राप्ति के बहुत ही कम अवधि के लिए आपके एक उपयोग बन रहे हैं। खास तौर पर जो जो गैर कानूनी रीत से जो लोग अपना बिजनेस कर रहे हैं वो सावधान हो जाएं, उनके लिए कुछ संकट आने का समय है। इसलिए हर हर दिन आप ओम नमो नारायणा का जप का उच्चारण करें 21 बार, तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। कर्क राशि, कर्क राशि चंद्र की राशि है, इसलिए इस राशि के आठवें भाव में शनि होने के कारण आपको नकारात्मक भाव आपके मन के अंदर बहुत ज़्यादा आएंगे। आपको बीमारी होने का भी थोड़ा सा ज्वर ज्वर आने का, यानी कि बुखार आने का या कुछ इस टाइप की शारीरिक पीड़ा होने की थोड़ी सी इसके अंदर आपका संभावना बनी हुई है। और ऐसी परिस्थिति को हर प्रकार से निराशा से बचने के लिए आपको बृहस्पतिवार के दिन दसवीं दसवीं कारण के होने के कारण आमदनी में वृद्धि होगी। और शनिवार के दिन आप गरीबों को दान करें। गरीबों को शनिवार के दिन जैसा कि मैंने बताया आपको, सरसों का तेल है या पीले काले कलर की वस्तु है या उड़द की दाल है, उसका दान करें तो आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। सिंह राशि हमारी सेहत जीवन की असली पूंजी है। हमारी सेहत जीवन की असली पूंजी है। सबसे पहला निरोगी काया, सबसे पहली सुख सुख क्या है?
हाँ, निरोगी काया।
निरोगी काया। इस बात का ध्यान रखें, इस बात पर अमल करेंगे तो आपके जीवन पर, कार्यस्थल पर और जीवन पर अगर अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखेंगे तो आपके स्वास्थ्य पर भी अच्छा प्रभाव पड़ेगा और आपके बिजनेस पे या आप जॉब कर रहे हैं तो जॉब पर भी बहुत अच्छा प्रभाव पड़ेगा। इस हफ्ते आप बुधवार को गाय को चारा खिलाएं और पीले कर, ग्रीन कलर की वस्तुओं का ज़्यादा से ज़्यादा दान करें तो आपके लिए बहुत ही फायदा रहेगा। इसके बाद में आती है कन्या राशि। कन्या राशि के राहु सातवें भाव में है। सातवें भाव के कारण होने के कारण आपको जरूरत से ज़्यादा कंट्रोल करने की, गुस्सा बहुत आएगा आपको, गुस्से में कंट्रोल करने की जरूर आवश्यकता है। इसलिए इस दौरान आपको स्वयं भी अपनी आदत, जो कोई भी खराब आदत है, जैसे कि किसी को स्मोकिंग करने की आदत है, किसी को ड्रिंक करने की आदत है या किसी को, तो वो उन आदतों से थोड़ा बचें, उनको कंट्रोल करें, जितना हो सके उतना कंट्रोल करने की कोशिश करें तो आपका स्वास्थ्य बहुत अच्छा रहेगा। और इसके साथ ही साथ आपके खर्चे के अंदर बहुत ज़्यादा बड़ा आएगा। खर्चे को अपने को कंट्रोल करके रखें, क्योंकि खर्चा बहुत ज़्यादा होने वाला है राहु के सातवें भाव में होने के कारण। और परिस्थितियों में अपने आप को खुद को पूरा पूरी तरीके से ध्यान रखें और हर रोज विष्णु सहस्त्र नाम, भगवान विष्णु के सहस्त्र नाम का पाठ करें तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा।
और इसके बाद में तुला राशि, तो जीवन के सभी प्रकार की अशुभता से आप बचेंगे। आपको मानसिक शांति परेशान कर सकती है, मानसिक रूप से आपको शांत रहना है। किसी भी बात पर छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा नहीं करना है, गुस्से में कंट्रोल करना है। ऐसे ही के लिए आपके शरीर में अगर गुस्सा करेंगे तो आपके शरीर के अंदर नुकसान होगा और आपको मेंटल डिप्रेशन होगा। इससे बचने के लिए आप प्राचीन ग्रंथ के अंदर ललिता सहस्त्रनाम, जो माता लक्ष्मी का रूप उसका है, ललिता सहस्त्रनाम का जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके उतना पाठ का जप करें उसके अंदर।
तो मेष राशि वालों को खास ध्यान रखना पड़ेगा इस हफ्ते।
यस, हाँ, वृश्चिक राशि के लिए इस वर्ष आपके पहले से ये वर्ष आप ये हफ्ता आपके लिए स्वास्थ्य के लिए बेहतर है। छठे भाव में आपके अंदर बृहस्पति है, जिसके कारण आप अपने आप को तरोताजा महसूस करेंगे, खुशमिजाज रहेंगे, फैमिली के साथ में अच्छा टाइम स्पेंड करेंगे और कहीं बाहर जाने के भी आपके प्रोग्राम रहेंगे। उन प्रोग्रामों के लिए आप लाइफ में एंजॉयमेंट कर सकते हैं। सफलता के रोज उपाय, 21 बार ओम नमः शिवाय का जप करें रोज, 21 बार रोज ओम नमः शिवाय का, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय का जप करें और शंकर भगवान के सोमवार के दिन शंकर भगवान का अभिषेक करें।
21 बार। तो ये जो जब बताया वो कभी भी कर सकते हैं या फिर खास सोम सोमवार को?
ये शंकर भगवान नहीं, रोज हर हर करना तो रोज है, लेकिन ओम नमः जो जप करने के साथ साथ अभिषेक जो करना है वो सोमवार को करना है।
अच्छा।
जब आपको रोज करना है, जब तो भगवान शंकर का जप तो जब चाहें जब कर सकते हैं, वो तो अंतर्यामी है, इस कलयुग के देवता शंकर भगवान ही हैं। शंकर भगवान का जितना जप करेंगे, ब्रह्मा विष्णु दोनों सभी शंकर भगवान के आगे नतमस्तक होकर खड़े हुए हैं, इसलिए शंकर भगवान का जितना जप करेंगे उतना ही आपके लिए फायदेमंद रहेगा। धनु राशि, धनु राशि राहु के चौथे भाग में विराजमान होने के कारण किसी भी बात पर चर्चा करते समय अपने परिवारों के बीच में ध्यान रखें, मतभेद ना रखें। मतभेद रखने पर आपके घर के अंदर ग्रह कलेश हो सकती है। इससे सभी बचने के लिए राही का पहाड़ भी बन सकता है। छोटी-छोटी बातों को बड़ी बात हो सकती है। पत्नी के बीच, पत्नी के साथ में, पति पत्नी के बीच में अच्छे से संबंध बना के रखें। और अगर उपाय से बचने के लिए बृहस्पति के दिन किसी गरीब ब्राह्मण को वस्त्र दान करें, पीले कलर के वस्त्र दान करें। बृहस्पतिवार के दिन किसी गरीब ब्राह्मण को पीले कलर के वस्त्र दान करें। ये उपाय है, बहुत ही सरल उपाय है जो आराम से हो सकता है। मकर राशि शनि के दूसरे भाव में होने के कारण ये घरेलू प्रॉब्लम लेके आएगा, पारिवारिक थोड़ी सी समस्या रहेगी, घर के अंदर स्वास्थ्य का, माता पिता का स्वास्थ्य में थोड़ा सा डाउनफॉल रहेगा, इसलिए उससे बचने के लिए आपको रोज चौवालीस बार ओम प्राम प्रीम प्रोम ओम शम शनिश्चराय नमः या शम शनिश्चराय नमः का जप करें तो आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। कुंभ राशि इस सप्ताह राहु दूसरे भाव में होने के कारण आपको दूसरे की आलोचना से ज़्यादा अपने काम पर, अपने व्यवसाय पर, अपने जॉब पर ज़्यादा ध्यान रखें। ज़्यादा ध्यान रखेंगे तो आपको स्वास्थ्य का लाभ भी मिलेगा, आपको पैसे का बेनिफिट भी मिलेगा और आपको बेनिफिट हर तरीके से इसमें फ़ायदा मिलेगा। और अगर सकारात्मक सोच में रहेंगे तो वाणी के अंदर मधुरता ला के रखें, किसी को कड़वा ना बोलें, क्योंकि इस हफ्ते आपका किसी के साथ में लड़ाई झगड़ा होने का चांसेस है, इसलिए बचकर रहें। मंगलवार के दिन केतु ग्रह के हवन का यज्ञ करें। मंगलवार को केतु के भगवान के मंत्रों से जप करें, तो काले तिल के साथ में करें, जौ के साथ में करें तो वो अच्छा रहेगा। और लास्ट में है मीन राशि। मीन राशि की इस सप्ताह आपकी सेहत केवल सुधार आने के उपयोग बनेंगे, बल्कि आपको जीवन में बहुत सारे शुभ परिणाम भी मिलने वाले हैं। और अपनी खुशियों को दूसरी को बांटने की कोशिश करें तो आप भी खुश रहेंगे, आपका परिवार भी खुश रहेगा। धन आने के योग हैं, धन आने के योग हैं, आपका बस फंसा हुआ पैसा भी वापस आने वाला है। इसलिए इस बार ग्यारह बार शिव ओम शिव निवाय श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय का जप करें। दिन में ग्यारह वक्त किसी भी समय जप कर सकते हैं, तो आपके लिए बहुत ही सकारात्मक प्रोग्राम आएंगे। ये सप्ताह सभी राशियों के लिए मोस्टली अच्छा है, लेकिन भगवान विष्णु, भगवान कृष्ण और भगवान शिव, ये तीनों का जब नमन करते रहें तो बहुत ही अच्छा और शुभ रहेगा।
तो ये हमने astro गुरु से जाना कि कौन सी राशि वालों के लिए कैसा दिन रहेगा और यदि दिन खराब भी होता है तो इसमें उपाय भी हमारे astro गुरु ने बताए। तो आशा है कि आपका ये सप्ताह अच्छा रहेगा। तो आज रविवार का दिन है और रविवार वैसे तो हर दिन किसी ना किसी भगवान को समर्पित रहता है, वैसे ही रविवार का दिन समर्पित है सूर्य भगवान को। सूर्य को ग्रहों का राजा कहा जाता है। यदि ये अच्छा होता है तो सारे ग्रह भी अच्छे हो जाते हैं और यदि सूर्य ग्रह खराब है तो कहीं ना कहीं इसका असर दूसरे ग्रहों पर भी पड़ता है। तो हम astro गुरु से जानेंगे कि सूर्य ग्रह जो है आ, कैसे पता चलेगा कि वो हमारा कैसा है और यदि खराब है तो उसको अच्छे करने के उपाय क्या हैं।
देखिए, जैसा कि आपने बताया, सूर्य ग्रह जो है अपने नौ ग्रह के अंदर सूर्य राजा है। राजा आदित्य के साक्षात कलयुग के अंदर दो देवता हैं जो इस समय साक्षात हैं। एक तो सूर्य देव, क्योंकि उनको हम अपनी आंखों से देख सकते हैं।
हाँ।
दूसरे हनुमान दादा। हनुमान दादा की अगर आप प्रार्थना करेंगे, उनको सच्चे मन से याद करेंगे, तो किसी ना किसी रूप में आपको वो कहीं ना कहीं सहायता करने के लिए पहुंच जाएंगे। तो मैं भगवान सूर्य के बारे में बात करता हूँ। जो जातक अगर किसी के सामने बोलने में घबराता है, किसी के सामने प्रॉपर बोल नहीं पाता, उसको फेस नहीं कर पाता, मन बुझा बुझा रहता है, उत्साह ही नहीं है, तो उसका सूर्य खराब होगा, उसका सूर्य नीच में होगा, या सूर्य कुछ ऐसी जगह किसी पापी ग्रह के साथ में, जैसे राहु के साथ में बैठा है तो सूर्य ग्रहण दोष हो जाता है, उसके साथ में सूर्य किसी और ग्रह के साथ में होता है तो वो प्रॉब्लम हो जाता है। तो ये सूर्य खराब होने के कारण उपाय हैं जिसको जि, जिसके कारण हमारे के अंदर उत्साह नहीं होता है। हम अगर किसी की कुंडली में सूर्य उच्च का होता है तो वो अच्छी पोस्ट पर, गवर्नमेंट की अच्छी पोस्ट पर, आईएएस आईपीएस के ऑफिसर की, सूर्य सूर्य मतलब ग्रह का राजा, तो वो उसको पॉलिटिक्स में भी अच्छा कैरियर मिलता है और उसको गवर्नमेंट में भी अच्छा जॉब मिलता है, अच्छी कैटेगरी में एक कैटेगरी का जॉब मिलता है। तो सूर्य का उच्च होना कुंडली के लिए अत्यावश्यक है और इसको उच्च करने के लिए काफ़ी कुछ उपाय हैं जो हमारे एस्ट्रोलॉजी के अंदर बताए गए हैं। सबसे पहले तो सूर्य को जल्द सब आज की समय में मैंने देखा है कि बच्चों को देर से सोने की आदत हो, उठ, उठने की आदत पड़ गई है। तो सभी लोग सूर्य उदय के समय अगर उठें तो उसके बाद में सूर्य भगवान को अर्घ अवश्य दें।
उसका वक्त क्या होगा?
उसका वक्त सूर्य उदय जो होता है उसके एक घंटे के अंदर अंदर आपको, जैसे कि पाँच पैंतालीस पर यानी कि छः बजे सूर्य उदय होता है तो सात बजे तक या मैक्सिमम साढ़े सात बजे तक आपको सूर्य को अर्घ अवश्य दे देना चाहिए। बाकी देने के लिए तो लोग वक्त दस बजे भी देते हैं, ग्यारह बजे, लेकिन उसका कोई वैल्यू नहीं, कोई तात्पर्य नहीं है। एक घंटे के अंदर अंदर जिस समय सूर्य उदय होता है उसके एक घंटे के अंदर अंदर हमको सूर्य को अर्घ देना चाहिए। लेकिन सूर्य अर्घ देने के समय हमको दो तीन चीज का विशेष ध्यान रखना चाहिए। एक तो उसके अंदर जो कलश होता है, जो लोटा होता है, वो हमेशा तांबे का होना चाहिए, वो लोहे का नहीं होना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे लोग लोहे के स्टील के लोटे को लेकर अर्घ देना चालू कर देते हैं।
हाँ। हाँ।
आपको मालूम है लोहे के अंदर शनि भगवान होते हैं और सूर्य और शनि दोनों पिता पुत्र तो हैं, लेकिन एक दूसरे के दुश्मन हैं। सूर्य पिता हैं, शनि पुत्र हैं, लेकिन एक दूसरे के दुश्मन हैं। इसलिए कभी भी लोहे की वस्तु से, कभी भी लोहे के लोटे से कभी भी अर्घ नहीं देना चाहिए। उसके लिए तांबे की, तांबे का जो लोटा होता है, तांबे का कलश होता है, वो बेस्ट होता है। तांबे के कलश के अंदर आप लाल कलर का सिंदूर, कंक, जिसको कंकु बोलते हैं गुजरात के अंदर, वो थोड़ा सा डालें, थोड़ा सा उसके अंदर चावल डालें और थोड़ा सा उसके अंदर जरा सी चीनी या मिश्री डालें, क्योंकि भगवान को आप भोग लगा रहे हैं तो भगवान को हम सादा जल से भोग नहीं लगा सकते, उनको भी उसके अंदर कुछ मिष्टान चाहिए, क्योंकि आपको मीठे फल चाहिए, तो मीठे फल के लिए आपको भगवान को भी मीठा लगाना, हम भगवान को प्रसाद लगाते हैं, हर चीज़ का समर्पण करते हैं, तो उसके लिए हमको भगवान को थोड़ी सी चीनी डालकर भगवान को अर्घ देना चाहिए।
हाँ।
हमारे हाथ ऐसे होने चाहिए और यहाँ से जो सूर्य की जो किरणें गिरती हैं उसमें से जो रिफ्लेक्शन आती हैं उससे हमारे शरीर का तेज बढ़ता है, उससे हमारे को आत्मा हमारी जो होती है, आत्मा का कारक है, हमारी आत्मा मजबूत होती है और हमको कॉन्फिडेंस आता है, विश्वास आता है। जो बच्चा पढ़ने में एकदम निष्ठुर है, जो पढ़ता ही पढ़ ही नहीं पाता, उसको सूर्योदय का आप उगते हुए सूर्य का नमस्कार करवाइए और गायत्री मंत्र का जप करवाइए, तो डेफिनेटली मेरा विश्वास है कि हंड्रेड परसेंट वो बच्चा पढ़ने में निपुण हो जाएगा। और इसके साथ साथ लाल कलर की वस्तु, लाल कलर की वस्तु में लाल कलर के कपड़े हो गए, तांबे की कोई वस्तु हो गई, ये इस चीज़ का दान करें। गुड़ जो सूर्य भगवान को बहुत प्रिय है, गुड़ और तिल के बनी हुई वस्तुएं अगर आप गरीब लोगों को दान करेंगे तो सूर्य भगवान आपको आशीर्वाद देंगे और सूर्य उच्च होकर आपको अच्छे शुभ और अच्छे परिणाम देंगे। तो ये सब चीज़ें हैं जो आप सूर्य भगवान को उच्च करने के लिए, सूर्य भगवान को गायत्री मंत्र बहुत पसंद है, इसलिए रविवार के दिन अगर सब, मैं तो सभी को सभी को यह एक सजेशन दूंगा कि रविवार के दिन जिन जिन लोगों की छुट्टियां हैं वो गायत्री मंत्र का जप जरूर करें, क्योंकि गायत्री वेदों में महामाता उसको कहा गया है, चारों वेदों की माता है। गायत्री मंत्र का जप करें तो वो बहुत ही अच्छा रहेगा। एक विशेष बात और आपको बता दूं मैं कि सूर्य भगवान के साथ साथ रविवार को कुबेर भगवान का भी स्मरण किया जाता है। कुबेर भगवान जो माता लक्ष्मी के सचिव हैं, माता लक्ष्मी अगर किसी को धन देती हैं तो उसके लिए कुबेर भगवान की सहमति जरूरी है। तो रविवार को भगवान कुबेर, जिनका मंदिर बड़ौदा के पास में स्थित कुबेर करनाली में एक ही मंदिर है पूरे विश्व में, और सभी जगह मंदिर बहुत सारे हैं, लेकिन कुबेर का मंदिर सिर्फ एक ही है पूरे विश्व में, पूरे संसार में एक ही मंदिर है, और वो है बड़ौदा के पास में करनाली गांव है।
हाँ।
करनाली में कुबेर भंडारी का मंदिर है। आप वहां पर जाकर दर्शन करने के लिए जाएं और उसका मंत्र श्री यक्षाय कुबेराय वैष्णवाय धनदान दीपताय धनदान समृद्धि दे दपाय स्वाहा, इस मंत्र का जप करें तो कुबेर भगवान आपको धन से, समृद्धि से, हर चीज से भरपूर कर देंगे। तो साथ सूर्य भगवान के साथ साथ भगवान कुबेर का भी आप स्मरण करें तो बहुत ही अच्छा रहेगा और इस दुनिया में आप सुख भोग कर आगे के लिए बढ़ेंगे।
तो हमने astro गुरु से जाना कि रविवार को सूर्य भगवान और कुबेर भगवान की कैसे पूजा करें, कैसे उन्हें मनाएं, जिससे कि आपका पूरा दिन, पूरा हफ्ता, पूरा साल अच्छा गुजरे। तो इसी के साथ अब हम एक छोटी सी वास्तु टिप्स लेकर आए हैं, जो है तो छोटी लेकिन काम बड़ा करती है। तो astro गुरु से जानेंगे आज की वास्तु टिप्स में क्या है।
देखिए, आज की वास्तु टिप मैं बताता हूँ।
जैसे कि बॉम्बे है, बड़ा बड़ा सिटी है, मेट्रो सिटी है, वहाँ बहुत सी जगह ऐसी ऐसे घर हैं जहाँ सूर्य का प्रकाश भी नहीं आता, तो उस वो भी वास्तु दोष होता है। जिस घर के अंदर सूर्य का प्रकाश नहीं आता वहाँ वास्तु दोष होता है। तो उस जगह घर के अंदर कले कले कलेश ज़्यादा होती है, बच्चे पढ़ नहीं पाते हैं। तो बहुत सारे घर मैंने मेट्रो सिटीज़ में देखे हैं, बॉम्बे है, बेंगलोर में है, ये बड़ी बड़ी सिटीज़ के अंदर वहाँ सूर्य का प्रकाश घर के अंदर नहीं आ पाता है क्योंकि हाई राइज बिल्डिंग्स बनी हुई होती हैं, तो वहाँ नहीं होता है। तो उस वास्तु दोष को दोष को दूर करने के लिए तांबे का बना हुआ एक सूर्य का प्रतिभा आती है, जिसके अंदर सूर्य का प्रतिभा बनी हुई होती है, उसको अपने पूर्व दिशा की दीवार पर साढ़े छह फुट की ऊंचाई पर उसको अगर आप लगा देंगे सूर्य दिशा में तो, और उसके सामने सुबह खड़े होकर ओम ग्रम सूर्याय नमः, ओम भास्कराय नमः, अगर उसका मंत्र का जप करेंगे तो ये जो दोष है वो भी दूर हो जाएगा और सूर्य भगवान आपको प्रकाशमय करेंगे, उज्जवल करेंगे और आपको आशीर्वाद देंगे।
तो astro गुरु से हमने जाना कि यदि किसी के घर में सूर्य की किरणें नहीं आती हैं तो वो भी एक प्रकार का दोष माना जाता है, वास्तु दोष। तो उसे दूर करने के उपाय जाने और जाना कि आज पूरे हफ्ते आपकी राशिफल में क्या दशाएं रहेंगी। यदि आपकी कुंडली में भी दोष है या फिर आप वास्तुशास्त्र से लेकर कोई प्रश्न करना चाहते हैं तो आप नीचे दिए गए नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। तो इसी के साथ astro गुरु का हम बहुत बहुत धन्यवाद करेंगे।
ओम नमः शिवाय।
तो फिर मिलेंगे इसी वक्त इसी जगह पर। देखना ना भूले VNM TV।